आप entrepreneur बनना चाहते हो, आपको रास्ता नहीं पता है क्या रास्ता है एक राइट entrepreneur बनने का, आज की वीडियो में इस बारे में बात करें। सबसे पहली चीज़ क्या है? सबसे पहली चीज़ है स्किल सेट। आपको जिस भी चीज़ में entrepreneur बनना है, जो भी चीज़ करनी है, आपके पास में एक बिजनेस एक्यूमेन होना चाहिए, आपको बिजनेस समझ में आना चाहिए। अब बिजनेस समझ में आने के लिए पढ़ाई की जरूरत नहीं होती है। लोगों को लगता है बिजनेस समझने के लिए एमबीए करनी जरूरी नहीं। बिजनेस समझना बेसिक सा, यार मेरे को इतने रुपए का खरीदना है, इतने रुपए का बेचना है, कितना प्रॉफिट बन रहा है, प्रॉफिट बन रहा है या नहीं बन रहा है, वो छोटी सी मैथ्स और वो कॉमन सेंस होनी चाहिए। अब ऊपर के बहुत सारे स्किल्स हैं जिसको आप over the period of time gain कर सकते हो। आपके अंदर अच्छी लीडरशिप कैपेबिलिटीज होनी चाहिए, मतलब आप लोगों से अच्छे तरीके से काम करा पाओ। आपका कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए, इंग्लिश की बात नहीं कर रहा, अपनी बात को लोगों को समझा पाओ। अगर आप डेवलपमेंट करना चाहते हो और आपकी डेवलपमेंट कंपनी है और आप अकेले ही डेवलपर हो तो आपको डेवलपमेंट आनी चाहिए। यहाँ पे मैं कह रहा हूँ हार्ड स्किल्स, दो तरीके के स्किल हो गए, एक हो गया हार्ड, एक हो गया सॉफ्ट। तो हार्ड स्किल जो आपको काम करना है एक्चुअली, अगर मेरे को डिजाइनिंग का काम करना है तो मुझे डिजाइनिंग आनी चाहिए, अगर मेरे को marketing का काम करना है मुझे marketing आनी चाहिए। सॉफ्ट स्किल, मेरे पास लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए, मेरे पास marketing होनी चाहिए, मेरी प्रेजेंटेशन इस तरीके की होनी चाहिए कि लोगों को वाइब आए, पता लगे भाई हम बिजनेस कर सकता है। तो इस चीज़ को आप कैसे कर सकते हो? एक तरीका है कि आप एक्सपीरियंस गेन करो, नौकरी करो उस इंडस्ट्री के अंदर, समझो उस इंडस्ट्री के बारे में। ऑनलाइन कोर्सेज हैं, ऑनलाइन बहुत सारी फ्री, फ्री वीडियोस होती है यूट्यूब के ऊपर, बहुत सारी वर्कशॉप्स हो रही होती है, उन सब वर्कशॉप्स को अटेंड करो और, और बुक्स पढ़ो, ठीक है, ब्लॉग्स पढ़ो, अपने आप को वेल रेड बनाओ। बेसिकली क्या होता है, एक बंदा जिसने 50 साल अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंस को एक बुक के अंदर डाल दिया, आप अगर उसकी बुक पढ़ रहे हो तो बेसिकली उसके 50 साल का एक्सपीरियंस आपका हो गया, अगर आप सब कुछ याद रखते हो तो। तो ऐसे ही अगर आपने 20 बुक पढ़ ली तो सोचो आपका एक्सपीरियंस कितना ज़्यादा बढ़ सकता है। और नॉर्मली अगर आप देखोगे, अगर जैसे लीडरशिप की बात करके चले, आप 5-7 बुक पढ़ोगे उसके बाद आपको पता लगेगा जो भी आप बुक पढ़ रहे हो सब पे रिपीट आ रही है चीज़ें, क्योंकि वही चीज़ें है। मतलब अगर आपने लीडरशिप के ऊपर 5 7 10 बुकें पढ़ ली तो मतलब आपको लीडरशिप के बारे में सब कुछ पता तो लग गया और अब उसको अप्लाई करने का टाइम आ गया। दूसरी चीज़ है अपनी इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस गेन करना। बहुत सारे entrepreneurs सोचते हैं कि मैं बस शुरू कर दूंगा, शुरू कर दूंगा, मैं रोड के किनारे से चाय बेचूंगा, पर मैं काम अपना करूंगा, मैं नौकरी नहीं करूंगा। ये गलत अप्रोच है। मैं अपनी बात करके चलता हूँ, मैंने सिर्फ नौकरी इसलिए करी थी, मुझे जानना था कि नौकरी मतलब कंपनियाँ कैसे ऑपरेट करती है। मैं अपनी बात करके चलता हूँ तो जब मैं नौकरी करता था तो मेरी एजेंसी चलती थी, मैं लोगों को सैलरियाँ दे रहा था, और मैं नौकरी करके पता है क्या जान रहा था कि सैलरी कैसे आती है, सैलरी स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, सैलरी कटती कब है, ऑफिस का एनवायरनमेंट कैसे होता है, लोगों को मोटिवेट कैसे किया जाता है, कंपनी के अंदर स्ट्रक्चर कैसे बनाया जाता है। मैंने अपनी नौकरी के टाइम में बहुत कुछ सीखा जो शायद मैं कभी भी नहीं सीख सकता था। तो नौकरी करना और स्पेसिफिक इंडस्ट्री के अंदर नौकरी करना जिसके अंदर आप ग्रो करना चाहते हो। जैसे अपनी बात करके चलता हूँ तो मैंने स्टार्टिंग करी एज अ बिजनेस एनालिस्ट, क्योंकि मेरे को नंबर्स पसंद आते थे, तो मैंने बिजनेस एनालिस्ट के अंदर बिजनेस समझना शुरू किया कि एक बिजनेस में क्या नंबर्स आ रहे हैं, प्रॉफिट बनता है, कब बनता है, अगर प्रॉफिट नहीं बन रहा तो किस जगह पे किस डिपार्टमेंट में दिक्कत आ रही है, किस डिपार्टमेंट को हम बेटर कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, तो वो पूरा पूरा काम होता था। उसके बाद मैं marketing में स्विच हुआ, marketing सेल्स में नहीं, digital marketing के अंदर, और करते करते मैं digital marketing हेड बना। तो ओवरऑल मेरी जर्नी अगर बात करके चलूँ तो मैं marketing और बिजनेस के रिलेटेड बहुत ज़्यादा नॉलेज ली। तो मैंने टॉप लेवल भी जाना, मैंने बॉटम लेवल भी जाना। जब मैं marketing हेड पे आ गया तो मुझे ऐसा लगा कि अब मुझे स्ट्रक्चर समझ में आ गया है कंपनी किस तरीके से चला जाती है। फिर मैंने फुल फ्लेजेड अपनी कंपनी के ऊपर काम करना शुरू किया। उससे पहले मैं अपने सिर्फ स्टाफ्स को सैलरी देता था, सैटरडे संडे उनसे बात करता था, बस यही होता। स्काइप चलता था, स्काइप पे बात होती थी, बस, और कुछ नहीं होता था। पर जैसे ही मैंने एक्सपीरियंस गेन किया तो मैंने वो चीज़ें उनके ऊपर भी अप्लाई करनी शुरू करी। मैंने जब नौकरी करी तो मैं marketing हेड बना, तो marketing हेड में पचास बंदों को मैं लीड करता था, तो मेरे को उनको काम करवाना समझ में आया। मेरे पास सात आठ बंदों की टीम थी, पर पचास बंदों को मैं वहाँ मैनेज कर पा रहा था। तो मुझे समझ में आया कि पचास में से कैसे पाँच सात बंदों को अच्छा सेलेक्ट किया जा सकता है और कैसे उनसे बेस्ट आउटपुट निकाला जा सकता है। मैंने वही सारे लॉजिक्स अपने बिजनेस में लगाने शुरू किए। आज भी मैं सीख रहा हूँ, आज भी मैं एक्सपेरिमेंट्स कर रहा हूँ, पर वो सब कुछ इसलिए हो पाया क्योंकि मैंने नौकरी करी। अगली चीज़ है अपना network बिल्ड करो। ये चीज़ मैंने अपनी लाइफ के अंदर बहुत लेट सीखी। अगर मैं बात करके चलूँ, मैंने जब फाउंडर अनफिल्टर्ड शुरू किया, जहाँ पे मैंने फाउंडर्स के इंटरव्यू लिए अलग अलग कंपनी के, तब मुझे समझ में आया network की कितनी इंपॉर्टेंस होती है। आज मेरे पास ऐसे ऐसे लोग व्हाट्सएप पे कनेक्टेड है जिनको मैं मैसेज करके किसी तक भी पहुँच सकता हूँ। मैं अगर मैं बात करके चलूँ, नितिन कामत जी की बात करके चलूँ, आराम से रीच आउट हो गए थे। स्टार्टिंग के अंदर अगर मैं फाउंडर अनफिल्टर्ड के सीजन वन की बात करके चलूँ तो बहुत मुश्किल था। हम लोगों को अप्रोच कर रहे थे, सौ लोगों को मेल करते थे, दो बंदों को ही ऐसा आता था कि बात करते हैं, उसके बाद में देखते थे कन्वर्ट होगा या नहीं होगा। पर जैसे एक सीजन कर दिया, एक network बन गया, तो मैंने उनको कहा आप किसी और से कनेक्ट करा सकते हैं, आप किसी और से कनेक्ट करा सकते हैं, सबने कनेक्ट करा दिया। तो मेरा वो network इतनी तेज़ी से बढ़ा, मैंने कहा आज अगर मैं यूट्यूब की बात करके चलूँ, यूट्यूब पे मेरा उतना network नहीं है, मैं नहीं जाता किसी यूट्यूब के इवेंट में किसी भी जगह पे, जो कि गलत है। मुझे जाना चाहिए ताकि मैं यूट्यूब कम्युनिटी से भी इंटरेक्ट करूँ और उनसे भी मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आज के टाइम पे मैं थोड़ा सा बिजनेस में बिजी रहता हूँ, तो इस चक्कर में वहाँ पे मैं ध्यान नहीं दे पाता। तो ये मेरा ड्रॉबैक है क्योंकि आ, मेरी एज हो चुकी है, मैं अपने बिजनेस को थोड़ा इस्टेब्लिश कर चुका हूँ, तो बिजनेस में थोड़ा टाइम देना पड़ता है। पर अगर आप यंग हो तो आपकी तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अगली चीज़ है business plan बनाना सीखो। Business plan का मतलब क्या होता है कि मेरे को कोई भी बिजनेस करने के लिए कितने पैसे की रिक्वायरमेंट होगी, वो उस पैसे को मैं कहाँ कहाँ यूटिलाइज करूँगा, पहले महीने कहाँ करूँगा, कितना करूँगा, उससे मुझे क्या आउटपुट आएगा, हमारा Business Model क्या रहेगा, कैसे हम पैसे कमाने वाले हैं, हमारे की पार्टनर्स कौन रहने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने Business Model वाली वीडियो बनाई थी जहाँ पे मैंने Business Model पूरा पूरा समझाया। तो मैं रिकमेंड करूँगा आपको वो मैट्रिक्स पढ़ो, उस मैट्रिक्स में ना आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे। तो मैं ये नहीं कह रहा आपको कि अभी अपना बिजनेस बना लो, मैं ये कह रहा हूँ आपको किसी भी बिजनेस को वो मैट्रिक्स बनाना आना चाहिए। आपको समझ में आना चाहिए कि Business Model कैनवस lapaas का कैसे बना सकते हैं, यूट्यूब का Business Model कैनवस क्या होगा, डैश का Business Model कैनवस क्या होगा। तो क्या होगा, जब आप बिजनेस को स्टडी करने लग जाओगे ना तो आपको पता लग जाएगा मिनट से पहले कि यार ये बिजनेस ऐसे कमाता है, ये ऐसा कमाता है, इसमें ये लोग हो गए एसोसिएटेड, यहाँ यहाँ खर्चा होगा, इस तरीके से पैसा कमाएगा। जब आपका दिमाग इस तरीके से चलना लग जाएगा ना, बहुत मज़ा आएगा। अगला है एक माइंडसेट डेवलप करना लोगों से फीडबैक लेने का। ठीक है, ये प्रॉब्लम है ज़्यादा एज वाले फाउंडर्स के साथ में, या फिर जिनकी एज ज़्यादा हो जाती है। यंग के साथ भी मैंने देखा है कि वो उनको छोटी सक्सेस मिल जाती है, वो इतना फैल जाते हैं, उनको लगता है मैं बहुत बड़ा आदमी हो गया। पर फीडबैक कभी भी नहीं ख़त्म होना चाहिए। आज के टाइम पे मैं बात करके चलूँ, मैंने कोर्स निकाला अभी रिसेंटली, तो उस कैनवा के कोर्स के अंदर बहुत छोटा टिकट साइज़ का था। पहले हमने पाँच सौ छः सौ रुपये का शुरू किया, ले दे के उसको हम हज़ार रुपये तक ही लेके गए। उसके अंदर मैं डिज़ाइनिंग सिखा रहा हूँ प्रॉपर तरीके से, पर मैं उसके अंदर भी लोगों से फीडबैक ले रहा हूँ, मैं कैसे इस कोर्स को और बेहतर कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं एक बड़ी पिक्चर देख रहा हूँ, मेरे को छोटी पिक्चर नहीं देखनी है। तो आपको भी इसी तरीके का माइंडसेट डेवलप करने की कोशिश करनी है और फीडबैक को कंस्ट्रक्टिव लेना, मतलब सीखने की कोशिश करनी है। अगर सौ बंदों से मैंने फीडबैक लिया, सौ में से दो ने नेगेटिव बात करी, नाइन्टी एट में अच्छा किया तो ठीक है, मैं नाइन्टी एट की अच्छी बात भी सुनूंगा और दो ने जो नेगेटिव बोला मैं उसको भी समझूंगा और उसको इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा। सबसे आखिरी है अपने फेलियर्स को एक्सेप्ट करना। अगर मैं एड्रेला की बात करके चलूँ, जो कि मेरा एक एडटेक प्लेटफॉर्म का हमने प्लान किया था कोविड से पहले, वो एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता जहाँ पे बाकी सब क्रिएटर्स आके अपने कोर्स पब्लिश कर सकते थे, और हमने पूरा एक सोचा था ऑल्टरनेट यूट्यूब बनाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, पर वो ड्रॉप हो गया। दो तीन रीज़न हुए। एक तो मैंने समझा कि मेरे पास वो स्किल सेट नहीं है उसको रन करने के उस टाइम, तो मेरा बहुत सारे लोगों ने काटा, मैं डेवलपमेंट टीम नहीं बना पाया उस तरीके की, और अब लेट हो चुका है। आज बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स आ चुके हैं जो कि वही सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं जो मैं सोच रहा था, और वो वाइट लेबल करके बेच रहे हैं। मैं एक अम्ब्रेला ब्रांड बनाना चाहता था, और अगर मैं उस टाइम पे करता तो मेरे को बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलती है, क्योंकि कोविड से पहले अगर वो डेवलप हो जाता तो कोविड के टाइम पे हम उसको बहुत एक्सेलरेट कर सकते थे। पर मैंने अपने फेलियर को एक्सेप्ट किया, जो लॉस हुआ मैंने उसको बियर किया। फाइनली बोलना चाहूँगा, ये जो entrepreneur है ये ऑन गोइंग चीज़ है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने इन चीज़ों को मास्टर कर लिया तो आप बहुत बड़े entrepreneur बन गए। ज़िंदगी रोज़ सिखाती है, बिजनेस रोज़ सिखाता है, रोज़ आप नए बंदों से नई नई चीज़ें सीखते हो। तो कीप ग्रोइंग, ऐश करो।